शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आइकन कारू शिमारा थाया इंडिए और बेल आइकन कारू किजिए मतल CCTV,स भूले सब्सक्राइब का इंडियो अ sperm झाल झाल कि अम्हालो कास्चा करे करे कि ही अम्हाल mouvement ही कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो next कर दो कर दो और Müzik Müzik Yayi Mr. Shams Müftart hecciyesi मिस्टर शाम आपको बाइगेमी की केस में गिरफतार किया जाता है मगर क्यों एक शादी शुदा बीवी के होते हुए आपने दूसरी और से शादी की ये गानून जुर्म है इन सब बातों को जवाब मुझे नहीं अदालत में दीजिएगा करें तो अब कर रहें अन तीन जिंदग्यों की जो पाक हैं साफ हैं बेगुना है Your Honor कानून की कोई भी किताब जिंदगी की किताब से बढ़कर नहीं हो सकती और मेरी जिंदगी की किताब के हर पन्ने पर इनके इल्जामों का जवाब लिखा है मौझूद है लेकिन लेकिन उस सच्चाई को जानने के लिए हमें वहां से शुरू करना होगा जहां से मेरी जिंदगी शुरू हुई थी मेरा नाम कोपाल है अचाना मैं सर मैं वो अकाउंटन के नोकरी के लिए आया हूं सर इस अकबार में आपका एडवर्टिस्मेंट है देखिए आयट में साथ लिखा है ट्यूस्टे और आज मंडे है आपकल आईए लेकिन सर अगर मैं कल आया तो कम मुझे नहीं सर किसे और को मिल जाएगा ऐसे क्यों क्या आप अकाउंटन बनने के काबिल नहीं है काबिल तो हूं सर लेकिन मैं हरीजन हूं सर हरीजन है तो क्या हुआ कल आये मैं बहुत इमांदार आत्मी हूं सर खुब मेहनद से काम करूंगा आप जितनी चाहे मुझे सालरी दे मुझे आपकी हर शर्फ मंदूर है सर फिर भी आपका लाए मेरे एक बेटी है सर उसने तो दिन से खाना नहीं खाया आज अगर नोकरी नहीं मिले तो सांस लेने का भी दम नहीं रहेगा आईये मेरे सर ये कागजात की फाइल्स है और डिर सारे बिल्स अब क्या करना है आप जानते हैं मैं आभी कर देता हूं सर अभी नहीं पहले जाए अपने बेटी के साथ बैठकर खाना खाये ताकि आप में काम करने की ताकत आजाए आप महान है सर आपके इस उपकार को किस नाम से पुकार हूं मेरा नाम शाम है और आपको पाल बाबू मेरे अकांटनुट थैंक यू सर थैंक यू वेरी मुच सर अधार अधार देख में खाना लेकर आया हूं यह देखे खाना कहां से ले आये बाबा बताता हूं बताता हूं मैं नोकरी ढूनने निकला था न तो एक आखबार में एक फिशिंग कंपणी का एडवर्टिसमेंट पड़ा एक अकांटन चाहिए तो मैं सीधा कंपणी के मालिक शाम बाबू के पास चला गया क्या उनका नाम शाम बाबू है तो पहले खाना तो खाले पहले तो उन्होंने कह दिया एक कल आ जाईए फिर फिर क्या हुआ बाबा फिर मैं आपने आपको रोक नहीं सका मैंने उनको बता दिया कि मैं हरीजन तब हार मानकर मैंने उन्हें कह दिया कि मेरी एक बेटी है उसने दो दिन से खाना नहीं खाया अगर आज भी काम ना मिला तो सांस लेने की भी ताकत नहीं रहेगी बस उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं पूचा मुझे नोकरी दे दी और यह दिख पेज की तंखा भी सुनो मुझे माफ कर दो क्या क्या नहीं कहा मैंने तुम्हें ये तक कहा कि आज बाबा को नौकरी न मिली तो कभी तुम्हारी सूरत नहीं देखूंगी और आज तुम इंसान बनकर वहां पहुंच गए बाबा को नौकरी देने के लिए नाम तक नहीं बदला तुमने कनहिया अपना नाम शाम रख लिया इस धर्दी पर तुम फिर से मेरे लिए शाम बनकर उत्रे हो तो मैं तुम्हें जरूर देखूंगी मैं जरूर देखूंगी विजे, मैं बहुत दिनों से तुम्हारे काम को देख रहा हूं क्या मैं अपने काम को सही डंग से अंजाम नहीं दे पा रहा हूं, सर? बिलकुल उसका उड़िटा, बल्कि उससे बहुत ज्यादा अच्छा काम कर लिए थैंक्यू सर, थैंक्यू वरे मच्च एक बात पूछो, तुम इतनी महनत क्यों करते हो? मेरे याद तो तुम्हें एक नौकरी करते हो, तुम्हें विलेगा भी तो क्या फाइपन दे? यह क्या कम है सर, आप जैसा आदमी जिसकी महनत में राई के चंद दानों से पहाड बना लिया हो, आज मेरे काम की तारीफ कर रहा है तारीफ तुम्हें काम के लिए काफी नहीं है विजय, मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ, मांगो देना ही चाहते हैं सर, तो एक ऐसी जिन्दगी की शुरुवात दे दीजे, जिससे अपने सिवाय किसी की नौकरी न करनी पड़े तो सुनो, शुरू शुरू में मेरे पास एक भी नाव नहीं थी, और मैं तुम्हें एक नाव दूना हूँ दूना है, वह पाके तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी किसमत, क्या नहीं कर पाऊए गुड़ मॉर्लिंग सर, गुड़ मॉर्लिंग कॉपल बाबू, आप उदर क्या देख रहे हैं सपना, सपना और खुली आखों से? कपालवाबु यह एक ऐसा सपना है जो मैं परसों से खुरी आंकों से देखता आ रहा हूं आप वो शिप देख रहे हैं आजी ना चाहता हूं कि एक दिन मेरा भी ऐसा शिप यह आपका सपना सच हो सकता है सर कैसे सर मौरिशस में बहुत सारे इस पेपर में बैंक आप इस बैंक से लोन ले सकते हैं सर कहां चाल दिया सर बैंक आफ मारिशस इस ड्रेस में आई यह मेरा बिजनस ड्रस है विजर मेरो न इसमें कोई शक नहीं शाम कि तुम्हारा प्रजेक्ट सांड भी है और प्रॉफिटिबल भी है आइम रीली इंप्रेस थैंक यू सार मैं देख रहा हूं कि प्रजेक्ट में तुम्हारा पूरा वजूद डूबा हुआ है तुम्हारे एरादो में काफी कॉन्फिदेंस है ल देखी नसर इरादे मेरे पास है पैसा आपके पास है अगर ये दोनों चीज़ें मिल जाएं तो क्या कुछ नहीं हो सकता तो कैबल मद्बूत इरादों पर लोन नहीं दिया जाता शाम जिस बिजनस के लिए क्लाइन को लोन दिया जाता है उसका क्लाइन को experience तो होना मेरा नहीं ठेरो शाम I like you आज शाम को एक छोटी सी पार्टी दे रहा हूं बैंक के डिरेक्टर्स भी आ रहे हैं तुम भी आ जाना आओ भाई शाम, इन लोगों से मिलो, ये सब आमारे बैंक के डिरेक्टर्स हैं मिस्टर विजिरानी, मिस्स विजिरानी, मिस्स जान स्टी जान, मिस्स जान स्टार्पत्र doe, घरम कव करती przypadों पक्रते जादा ग्ugen'tीये और यह मिस्टर सामपत, सारी खुदाई एक तरफ, जोरू का बाई एक तरफ, किसी जमाने में यह शिपिंग बिजिंस्में थे, वो तो सब खर आजकल मेरे साथ काम कर रहे हैं, मिस्टर शाम क्या मैं पूर सकता हूं आप शिप के वारे में क्या जानते हैं, मैं तो पैदा ही बच्पन से मचलियां पकड़ता रहा, तरह तरह की नाव पे सोया और जागाओं, ऐसी एक बड़ी नाव को शिप कहते हैं हाहा, अरे भाई, खुद भी डूबोगे सनाम, हमें भी ले डूबोगे, आज कल के शिपिंग लाइनर को देखो के बरगुरदार तो आंके भटी की भटी रह जाएंगी, चलता फिरता फाइव स्टार होटोल होता है, जिसमें स्विमिंग पूल, टैनिस कोड, शॉपिंग स जाता हो, जिसमें डीप फ्रीज हो, मचली साफ और सुखाने का अलग-अलग डिपार्टमेंट हो, देखो न, मिसाल की तौर पर मौरीशिस के आसपास छोड़-छोड़े आइलेंड से हैं, जैसे कि आइलेंड वी यूनियन, वहां का लिविंग स्टैंडर्ड उंचा है, य वैसे, वैरि वैसे, क्या ख़याल है, क्या जोश है, यह मेरी बेटी है, इसका न, मेरा नाम रुखमनी है, लोग मुझे प्यार से रुकु कहते हैं, मुझे शाम कहते है, मैं जानती हूँ, जब से यदि बैंक से आया है, आपकी विश्वास के दात दे रहे हैं, शाम, कुछ अच देर के लिए इन लोगों को अकेला छोड़ दो, बड़ी लोग हाँ कहने में ज़रा तेर लगाते हैं पार्टी में कैसा लग रहा है, are you enjoying? बहुत खुबसूरत, मेरे भी बहुत से सपने हैं, एक दिन में भी बहुत बढ़ा आत्मी बनू हूँ और मेरे यह भी बहुत सी पाटियों, ऐसे सपने मत देखिए, क्यों क्यों क्यों? आई दिन रोज ऐसी पाटियों होती रहती हैं, वही लोग, वही चैरे, वही गॉसिपिंग, मैं तो तंग आ गई हूं इन सब से और मैं ऐसे रहनसेन के सपने परसों से राज राज पर आके खोल कर देखता आ रहा हूँ पहले तो मुझे भी यह सब बहुत अच्छा लगता था लेकिन अब इन सब से मन उगता गया है आज आज आपको यहां देखर ऐसा लगता है जैसे मेरे जिंदगी में एक ताजा हवा का जोंका आ गया हूँ जानती हो ऐसा कब होता कब जब एक खुबसुरत लड़की जवान हो जाए बीवी जी साब उको बुला रहे है चले आपने हमें बुलाया याम को यह खुशकवरी सुनानी थी बैंक के डिरेक्टर्स की राय तुम्हारे फेवर में है बस समझ लोग के लोन संक्शन हो गया बाकी बात्चीत कल सुदा आकर बैंक में गर लेना है नो सर आप मुझे लोन नहीं चाहिए मैंने अपना इरादा बदल दिया है जी जी आप तो कहते थे कि ये बहुत उस्ताथ है लेकिन ये तो मा उस्ताथ निकला है येस फिस्ताइम ये राइट हाई दैड हाई ममी हाई रुकू चाहिए होगी जब देखो तब घर सगार कहां रहती हो आजकर अरे मैं तुमसे पूछ रही हूँ हाई देख रहे हैं आप इसके खामुशी कुछ बात ही ऐसी है ममी रहा पर्सनल मामला है हाई रेनू लगता है हमारी बेटी को किसी से प्यार हो गया है लगता है लगता है लगता है लगता है इना हरा, इना इना मेरे पेलेगे तंग के खुली, उपर से आगे बैरन होली जुलम तुने कर डाला, प्यार में रंग डाला मैं तु सर्म से पाने पाने होली हो तुझे सिल्वा तुंगा नहीं चोली, के अब तु सोला बरस की होली जुलम तुने कर डाला, प्यार में रंग डाला विना बंदूप चल गई कोली, मेरे पेले ये तंग के खुली नेला, नेला, नेला आया, आया रंगी, लगना मोसम रंगीला मोसम आया तेरी मेरे चाटी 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 दुनिया वाले करने लगे हैं बात यब तो जली जली दुनिया वाले करने लगे हैं बात यब तो जली जली आपक स्सक्ति अचाटी चाटी लगे हैं ुए्य जली चाटी पर वाले मेरे लगे हैं अचाटी लगे हैं झाल झाल साचन अब तो तुम विन हमसे रहाना जाएगा साचन अब तो तुम विन हमसे रहान जाएगा जल्दी ही दीवाना तेरा दोली लेकर आएगा जुलम तुने घर डाला प्यार में रंग डाला विना बंदूक चल गई गोली ओ तुझे सिल्वा दुन्गा नहीं चोली के अब तू सुला बरस की होली चुलम दूने कर डाला प्यार मेरं रंग डाला प्यार मेरे कर दो बंदू रंग राला बरस की होली छोला राला बंदू कर बोल्प बन्दूर बंदूस और डाला बंदूस कुछ आप सुनून सर्व, आज क्या बात है आप आफिस में, होली नहीं खेली, आप तो जानते हैं सर, मेरे साथ कौन होली खेलेगा, अरे हम खेलेंगे आपके साथ होली, जमाना चाहे खेले या न खेले, क्या कर रहे हैं सर, पेपर्स खराब हो जाएंगा, अरे यह बहुत इंपॉर्टन पेपर्स हैं सर, अरे ऐसे कौन से इंपॉर्टन पेपर्स हैं, सर मैं आपको सर्प्राइज देना चाहता था, आपको एक बहुत बड़े ट्रस्स की तरफ से एक करोड का लोन मिल रहा है सर, आप वो शिप आप खरीच सकते हैं, अरे रियली, सर, हाई, क्या बात है, बहुत खुशने तर आ रहे हो, बिजनस की बात है, रुकु, यह हमारे गुपाल बाबु, मेरे फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड, आज इनोंने होली नहीं खेली, कहने लगे, कि आज हमारे साथ कौन होली खेलेगा, क्योंकि हम तो हरीजन है, बहुत हरीजन की आउला, निकल यह से, निकल, ममी, आपने उसे क्यों दाता है, मुझे रोते नहीं बेबी, देखो, यह हरीजन बहुत गंदे होते हैं, इनके साथ कभी नखेल ना क्या हुआ? मैं अरिजन हूँ नहीं, सेर, वाट नांसेंस क्या हुआ, रुको? क्या बात? देखते रही, मेरे गाजिस साथ नहीं हो रही कहो तो अक्का मार दे, येस प्लीज, लेकिन बड़े लोगों की गाड़ी एक गरीब आदमी से कैसे दके ली जाए, तो किसी और को बिलाओ, अरे आज तो अली का तैवारा सब चुटती पर है, हाँ, कहो तो गुपाल बाबु को बिला लो, किसी को भी बिला लो, सोच लो, वो अच्छूत है, कुलल, चलो, बुलाए लेते, कुपाल बाबु, ओ, कुपाल बाबु, आई, आई, कुपाल बाबु, जड़ा धक्का मार ये, चलिए, ये, बड़ी हल्की है, कुपाल बाबु, आपके लिए मेरे दिल में क्या इज़त है, आप जानना चाहते है, आए मेरे साथ, आए, मेरे पैदा होने से पहले और मेरे पैदा होने के बाद, हम लोग जोपरों में रहते थे, मेरे बाबा और चाचा का एक सपना था, अपना एक खुबसूरत घर हो, लेकिन बदकिस्मती से, ये सपना उनी के साथ मर गया, उसी सपने को साकार करने के लिए, मैंने ये घर आजयर में आपको देखता हूँ, मुझे अपने भाबा और चाचा क याद आती है, जैसे कि भगवान ने खुट उनकी शकल के आपको मुझ के मिला दिया, आज से, आप इस घर में रहेंगा, तो मुझे लगेगा, जैसे मेरे बाबा और चाचा इस घर में रह रहुए है, ल लेकिन सर मेरे एक प्रार्थना है आप रुप्मिन जी को मना लीजिए वो आपसे बहुत प्यार करती है कोपाल बाबू अगर उसने मेरा अपमान किया होता तो महाजकर बरदाश कर लेता लेकिन जिसका मैं आदर करता हूँ अगर उसका कोई अपमान करेगा तो मुझसे बरदाश नहीं होगा मैं भी मैं भी उसे खिलवाड नहीं कर रहा हूँ प्यार करता हूँ उससे अब हरी जैन इस अपमान को हजारों सालों से ओड़ते विछाते आ रहे है अब आदत सी पड़ गई है से मेरे सामने अगर कोई आपका अपमान करेगा तो मुझसे बरदाश नहीं होगा अगर उसे उसे मुझसे प्यार है तो उसे आपको सबिखार करना होगा कि अच्चर मेरे साथ किसने होली खेली है किसने शाम बाब बूले वह अज तो हमारे दुनिया बदल दी उने स्वार्प जैसा खर दे दिया है हमें शाम बाब बूले लेकिन रादा इस खुशे में एक गडबड हो गई है क्या? वो रुकमिनी जी वहाँ आ गई कौन रुकमिनी जी बाबा? वो एक बड़ी सुन्दर सी गुड़िया सी लड़की है जिसे शाब बाबु बहुत प्यार करते हैं हाँ राथा और रुकमिनी जी भी उन्हें बहुत प्यार करती है अच्छा हाँ तुम उदास क्यों हो गई वो वो तुमने कहा ना बाबा कुछ गड़बड हो गई क्या हुआ और वो शाम बाबु मेरे तरफ ज़्यादा थ्यान दे रहे थे कि अच्छा ना राज हो गए रहे ना बाबा अब मुझे कुछ करना पड़ेगा कि क्या इसी दिन के लिए तुमने बाबा से मेरा नाम राधा रखवाय था कि चाहे अर्मान अधूरे रह जाए पर यह नाम सच हो जाए कोई बात नहीं का नहीं यह प्यार के बहुत से रंग होते हैं प्यार पूजा तपस्या और प्राथना अब पिस राधा की चिंता छोड़ दो का नहीं बस एक ही प्राथना सुन लो शाम बाबू रुपमिनी जी एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं न उन्हें मिला दो उनकी जिन्दगी को खुशियों से भर दो कनेया शाम बाबू को देना रुपमिनी जी का प्यार और हो सके तो मुझे पूजा का अधिकार अन्दर आने के लिए नहीं कहोगे नाराज हो माफ कर दो माफी तो तुम्हें कुपाल बाबू से मागनी चाहिए चाहिए तुम यह नहीं जानती वो मेरे बाबा समान है मैं उनसे भी माफी माग लूँगी लेकिन शाम तुम तो माफ कर दो मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती शाम आई आई लव यू आई आई लव यू शाम कुपाल बाब आपको यकीन है कि ट्रस्ट हमें करोर रुपे का लोन सेंक्शन कर देगा मुझे पूरा यकीन है सर ट्रस्टी साहब ने कहा था कि वो तीन बेश तक आ जाएंगे अभी तो साड़े तीन बज गये ट्राफिक प्रॉब्लम साहब आते ही होंगे को देखिए आगए सर कि अग्रेटिलेशन्स मिस्टर शाम हमारे ट्रस्ट ने आपका लोन पास कर दिया है कल आप हमारे आफिस आगर पेपर साइन कर दीजिए और अपने चेक लेजिए आपके ट्रस्ट ने मुझे ये लोन देकर मेरे सपनों को पंक लगा दी यह तो शुरूबात है मिस्टर शाम आप कभी भी एक क्रोड से सव क्रोड तक हमारे ट्रस्ट से कर्ज ले सकते हैं हमारे ट्रस्ट कितने जोरिया आपके लिए हमेशा खुली रहेंगी आपके ट्रस्ट ने जो मुझे पर ट्रस्ट किया है मैं उसके लिए शुक्र गुजार रहा हूंगा यह विल्कम थैंकिसर चलो हाई हाई ममी ने तुम्हें बुलाया है ममी ने खैरियत तो है यहां किस बताओ चलो मेरे साथ चलो ना अरे पैठो बात क्या है चलो तो सही कमान क्वेक कुपाल बावु आउडर पैरी जरूर बिजवा देना हाई शायद मेरी शादी का खया शायद मेरी शादी का खया दिल में आया है इसलिए ममी ने मेरी तुम ही चायबे बिलाया है शायद मेरी शादी का खया शायद मेरी शादी का खया दिल में आया है इसलिए ममी ने मेरी तुम ही चायबे बिलाया है पंची अकेला दे तुम जे ये जाल बिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरी मुझे चाय पे बुलाया है के विभी तेरी में ने तुम जाल रने तुम जाल आपरे आप्राण जाल रजीए तुम जार बजये घर चले आना, मेरा हाथ बांग लेना, जरन शर्माना ठीक तुम चार बजे, घर चले आना, मेरा हाथ बांग लेना, जरन शर्माना साथ तेरे मेरे संग, सक में देख रही हो, धिली हुई धूप में तारे देख रही हो पर नहीं नहीं बाबा, चाय नहीं पीना, बाबा मेरी बाबा, आप कर देना इन्हीं आदाओं पर तो अपना दिर लाया है, इसलिए मम्मी ने मेरी तुम चाय पे बलाया है पंची अकेला देख मुझे ये जाल बिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरी मुझे चाय पे बुलाया है लुड़ा है आपन शजय को भीलिए दर्फानी जुछ खिए जिलिए लाग भीलिए आप जिलिए जाग भीलिए लाग भीलिए लुछ जाग भीलिए। करो, छिरना हम को सनम, हाँ कहो, घर चलो, तुम का मेरी पसम दिल लगी ना करो, छिरना हम को सनम, हाँ कहो, घर चलो, तुम का मेरी पसम जाने मन माना हम उन पे मरते हैं प्यार तो ठीक है शादी से दरते हैं शादी से पहले तो सब बच्छा लगता है सारी गुमर को फिल बोना पड़ता है इन्धी आदाओं पर दोहां अपना दिर लाया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुम भी चाय पे बुलाया है अर पंसी अकेला देखु मुझे ये जाल पिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरे मुझे चाय पे बुलाया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुम भी चाय पे बुलाया है तुम्हें मेरी पसम आगे ना नहीं मिलकुल नहीं तेरी पसम आओंगा हाँ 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 अर्या हुआ हाँ हाँ मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरा यहां प्राना इनको पसंदलिहा नहीं आ रहा हा हमाँ हाँ मावी नहीं यकिन नहीं आ रहा था कि आपने इने बुलवाया है नमस्तर लुकुवेटी इन्फियोरिटी कॉंप्लेक्स तो जाते ही जाते जाता है तरसल तहजीब भी आते आती आती रुकू बेटी तुम अंदर जाकर देखो सब ठीक है या नहीं हा ममी बैठो हाँ बैठो बैठो हमने सुचा बात तो एक नेक दिन कर नहीं है जितनी जल्दी हो जाए अच्छा है कुछ खा लो ची ची बर्गुरदार हाथ से तो गवार लोग खाते बड़ी सुसाइटी के लोग छूरी कांटे का इस्तावाल करते यू आये यू अगर आप मुझसे ये कहना चाहते है कि मैं आपकी सुसाइटी को बिलॉंग नहीं करता हूँ तो एक बात अच्छी तरह समझ लीजिए कि मैं ये बात अच्छी तरह जानता हूँ और कई बार रुकु से भी कह चुका हूँ लेकिन वो कहती है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता जूट-बूट पहन कर छूरी काटे से खाने वाले लोग भी जहनी तोर पर छोटे और गवार हो सकते हैं बात ये है शाम, रुको अभी बच्छी है लेकिन तुम बच्चे नहीं हो बोलो उसकी जिंदगी से हट जाने की क्या कीवा चाहिए तुम रहे है मैं इनके मूँ से इतनी गिरू ही बात सुनकर भी खामोश हूँ इससे बड़ा और सबूत क्या हो सकता कि मैं आपकी बेटी से कितना प्यार करता हूँ तुम्हारा प्यार मेरी बेटी को दौलत, रुद्बा, गाड़ी और बंगला दे नहीं सकता और मेरी बेटी को इन सब चीजों की आदत है आदते बदली भी जा सकती है मैडम आप फिकर मत करिये, मैं वादा करता हूँ ये सब चीजे मैं आपकी बेटी की कदमों में निचावर करता हूँ अरे भाई, नंगा नाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या शाले साहब, मेरे घर में आये हुए मैमान के साथ इस तरह पास करने का आपको कोई हक नहीं रुको आपकी बेहन की बेटी नहीं है, मेरी बेटी है और इस घर में अभी तक मेरा हुकम चलता है अपने होने वाले दामास से माफी मांगिये, मैने ये शादी मंजूर करती है Dad, I love you! Let's have a family photograph आये न, कॉपाल बाबू अरे भई रेडू, बहुत ही अच्छा इंसाम किया है तुमने इतना शानदा रेसेप्शन तो अपने मोरेशियस में पहली बार देखने तुम मिला है शांती, देखो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है सोतेली मा हुना कहीं लोग ये न कहें कि इसकी कमी रहे गई उसकी कमी रहे गई एक्स्क्यूज मी आज बहुत कुछ रदर आरे जी हाँ, लेकिन मैंने आपको फैचाना नहीं से मैं वो बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ जी मैं रुक्वनी का मामा हूँ नाम है मेरा संपत, संपतनार अच्छा नमस्ते बड़ी खुशी हुए आप समय हाँ, खुशी तो आज आपको कुछ जादा ही होगी क्योंकि आपके साहब ने एक बहुत अमीज लड़की के साथ शादी जो किये है सिर्फ अमीर लड़की से नहीं सर, अच्छी लड़की से शादी अकाउंटन साहब अच्छी लड़की से शादी तो किसी की भी हो जाती है लेकिन अमीर लड़की से शादी किसी कि हो आपके साहब गाई साहब की इकलौती बेटी से शादी करके अरपो को रोडो की जायदात का मालक बनने का खाथ देख रहे है पर मैं वो बला हूँ जो सीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ क्या हुआ रहा था लंगड़ी हो गई बाबा अच्छा यह बता बाबा शामबाब और रुकमिनी जी की जोड़ी कैसी लग रही थी रहे ऐसी सुन्दर जोड़ी जैसे एक दूसरे के लिए भी बनाय गई हूँ तो फिर उस हिंदुस्तान से आई किताब में सच्छी लिखा था क्या अरे तुम तो कुछ पढ़ते वरते नहीं बाबा लाइब्रेरियन तो मैं हूँ मैं पढ़ते हूँ उस किताब में लिखा था शादी जनम जनम का बंधन है और ये बंधन स्वर्ग में ही तै हो जाता है कि नई जिन्दगी की नई शुरुआत करने के लिए रुकूद मैंने यह दर खरीदा है इसमें मेरे अर्मान मेरे सपने सब बंध है कि मुझे एक छूटी सी नन्नी सी गुढिया की कितनी चाहत है मिलेगी ना एक नन्नी सी छूटी सी गुढिया जल्दी से जल्दी हां शाम आज मैं इतनी खुश हूँ कि खुशी भी मुझे देखकर जल रही होगी अपने घर की पाबन जिंदेगी से मैं इतनी तंग आ गई थी मगर तुम्हारी बाहों के समंदर में डूब कर उभरने को दिल नहीं चाहता तो चले समंदर में चले शाम कल रात से अब तक प्यार में जो तजर्बा मुझे हुआ मैंने तो कभी सूचा भी न था जाना भी न था हार करवट एक नया शाम देखा तुमने मुझे तुम्हारी बीवी होने पर नाज है लुको, जिंदगी की छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी खुशी से मैं तुम्हारा दामन भर देना चाहता हूं इतना बड़ आदमी बनना चाहता हूं क्या? काम तुम्हारी खुशी के लिए चीना ही मेरी जिंदगी है शाम यह वी ना पात हा चले समुंदर में? नहीं शाम तुम्हारी बाहों के समुंदर में इस समुंदर में नहीं परिस एक्सपर्स की टीम आ चुकी है बार बैठे उनसे कई दू कल सुबह मीटिंग होगी नहीं ने गुपाल बाबु वो लोग इतनी दूर से आये मीटिंग आज ही होगी लेकिन सर आठ बज रहे हैं सर आज तो आपकी शादी का दूसरा दिन है मेरे खुनी जीमा इंतजार कर रही होंगी सर अफो कॉपाल बाबु आप तो जानते हैं कि शाम का दूसरा नाम काम है कॉपाल अप्遊戲 कि प्सक्राव तो ज़्य कर दूसरा बाबल सिर्डवित वहांतlection आपक suffer उनन्त अरे ये भी कोई वक्त है घर पर आने का अरे कितनी सिंपल सी बात है जिस आदमी की शादी एक दिन पहले होई हो और उसका मिया सवा बारा बज़े घर आए तो बीवी उटेगनी तवर क्या होगा एक्सेक्टली मैंनो उसको यही कहा कि आपके कल्चर हमारे कल्चर में बहुत परक है हमारे कल्चर में जब बीवी नराज हो जाती है तो उसको मनाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है अरे क्या कुछ नहीं करना पड़ता है अरे उसकी पूजा करनी पड़ती है अरे उसक अरे सासू तीरत अरे ससुरा तीरत सासू तीरत साला साली है और दुनिया के सब तीरत जूटे चारो धाम घर वाली है हरे सासू तीरत सासू तीरत तीरत साला साली है और दुनिया के सब सीरत जूटे चारों धान धर वाली है बीवी जब रूठे तो यादा थी है साली बीवी जब रूठे तो यादा थी है साली साली जी जाको प्यारी है वो गोरी हो या काली लेकिन अपनी किस्मत में तो साला है ना साली है अरे चारों धान धर वाली है चारों धान धर वाली है अरे सासू पीरत अरे सातुरा पीरत पीरत साला साली है अरे दुनिया के सब पीरत जूटे चारों धान धर वाली है अरे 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 वाली है अरे वाली है अरे वाली है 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 बीवी तो अच्छी वो, खोती जो नखरे वाली फूलों से प्यारी लगती है जब जब देथी है गाली कोड़ी तो सानू पता नहीं पर साटी ते मखणा वाली है अरे चारों धाम घर वाली है चारों धाम घर वाली है अरे सासू तीरत अरे ससुरा तीरत धीरत साला साली है ये दुनिया के सब तीरत जुटे चारों धाम घर वाली है अरे चारों धाम घर वाली है बोले घर वाली की जै बोले मखहाँ वाली दी जै और बोले शाथ मैं अपनी भी अ, nee, नहीं, नहीं,…! घर वाली की जै जिस तरह उसने रुकू को अपने प्यार में फसा कर हमारे मुऊ पर तमाचा meet मा रहा है उसी तरह एक दिन अगर रुकू से उसके मुऊ पर तमाचा नहीं लगवाया तो मेरा नाम भी संपत नहीं तुम ठीक कहते हो संपर, शाम ने रुकु से नहीं, हमारी पैसन से शादी की है हाँ, तुम फिकर ना के अरल सिस्टर, मेरे होते वे वे इस गर से पूटी कौडी नहीं ले जा सकता बलके मा उसकी लंगोटी तक उतार लूँगा, हाँ मैं वो बला हूँ, जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ अरे अरे बेटा, तुम हो और यहाँ, अरे हमने तो सोचता था, एक बुमहेने ते तुम्हाँ दर्शन ही नहीं होगे के लिए तुम लंड़न, पेरे, स्विट्जलेंड, नहीं मामजी, हम हनीवन के लिए कहीं नहीं जा रहे हैं क्यों फ्रांस से कुछ एक्सपर्स की टीम आई होई है, शाम की पास वक्ती नहीं है मेरे एक लोटी बेटी, और उसका हनीवन तक नहीं क्या-क्या सोचा था मैंने, भाईया, क्या-क्या अर्मान थे मेरे तुम्हे काम करो, सिस्टर, हनिवन का सारा खर्चा प्रेजन करता हूँ दुनिया बर के होटल बुक करके वहां अडवांस बजवा दो और साथ में हवाई जहाज की दूर्टिक्ते दिलवा दो फिर देखो उसे कैसे फुर्चत नहीं मिलती है, हमारी विटिया रानी की जुन्दगी में ऐसा बहुगा-बला बार-बार थोड़ी आएगा ठाइक्यू मामा जी, ममी मैं डैरी से मिलके आती हूँ अच्छ उसे में पहली चंगारी है या मत्रे मैं वो बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ हाई स्वीधाड हाई रुक्रू, देखो हम दुनिया का नक्षा देख रहे हैं, जानती हो क्यों? क्यों? हमने जो नया कार को शिप खरीदा था ना, उसमें हम एक बेड्रूम बना रहे हैं पेड्रू, हाँ यानि कि हनीमून कैबिन, और उस जहाज से हम दुनिया के साथ भेरे लगाएंगे और साथ और समुंद्रों को अपने प्यार का गवाह बनाएंगे अपना शिप, अपनी दौलत, अपनी मैनत, अपनी राते, अपनी सांसे, सब कुछ अपना और अगर मैं तुम्हें अभी पंक लगा दू, तो उड़कर चलोगी मेरे साथ अपकोर्स, अपकोर्स इन पंकों के सहारे हम दुनिया में कहीं भी उड़कर जा सकते हैं यह उड़ने के लिए पंकों का इंतरजाम शायद तुमारे मामा और मा ने किया होगा उन्हों ने सोचा कि हमें फ्री ट्रिप मिल जाएगा और हम हानीमून के लिए चले जाएंगे हाँ और तुम भी इतनी नादान निकली कि वो टिकेट्स लेकर यहां चलिया है मुझे तो इसमें कुछ गलत नहीं लगता लिया आई तो क्या हुआ तो क्या हुआ रुकू, दूसरों की दौलत के पंक लोगों को घरों से दूर ले जाते और यह पंक जीने लग जाते हैं वो वापिस घर लौट कर कभी नहीं आते हैं रुकू कभी नहीं आते ओ फोर डालिंग, तुम तो हमेशा उल्टा सिदा सोचते हो नहीं रुक्कूँ तुम समझती नहीं, तुम्हारी मावामा ने यह इंतजान जानबुजकर मुझह दलील करने के लिए विए. शा म, मैं तुम से अगरी नहीं करती, ये तुम नहीं, तुम्हारी मिड्ल-कलास मेंटैलिटी बोल रही है. क्या搞? हाँ. और मामा जी की बेज़ज़ती नहीं हो जाएगी तुम्हें किसकी इज़ज़त ज्यादा प्यारी है उनकी या मेरी शाम तुम तो हुज़त पर उतर आए ये सब उन्होंने हमारी खुशी के लिए किया था और तुमने इसे अपनी इज़़त का सवाल बना लिया लोकू तुम् बेबी अरे रुको बेटे क्या हुआ तुम्हें अपने प्रोग्राम तो मतल दिया पता है कल रात को एरपोर्ट पर बड़े बड़े लोग तुम्हें सीफ करने आये थे लोग इतने फूले कर आये थे कि पूरा हवाई जहार हनीमून प्लेन हो जाता बहुत बेज़ती अबर तो कर्दी होती कि तुम नहीं जा रही हो जी ममा जी बात यह है वो शाम विजी थे एक्सपर्स की टीम आई हुई है ना फ्रांस से तो मैंने ही कहा कि रहने दीजिए पहले काम और फिर सब कुछ और फिर आप तो जानते हैं शाम अपने काम के पीछे कितने दीवाने ह तीक है मगर इतने सारे किलोने किस लिए और वो भी घर में बच्चा होने से पहले शाम सहाब की यह कौन ची दीवानगी है मामा जी शाम को बच्चों की बड़ी चाहत है उनकी कोई बहन नहीं थी ना इसलिए उनको एक बच्चे की खास तोर से एक बिच्चा की बड़ी तम मैं क्या बोलो दीदी तुम्हे कुछ दो बहुत है बेबी अरे शारी करके अभी चार दीन भी नहीं हतें और इसघर में बच्चे पएदा करने की बाते हो रही हैं देखो बेबी, इतनी जल्दी ये गलती न करना, बच्चा जल्दी पैदा करने की, तुम्हारा फीवर खराब हो जाएगा, आरे मैंने बड़ी दुनिया देखी, और दूसरी बात ये है, कि बच्चा पैदा होती ही, मर्द की आखे बदल जाती ही, मेरा कहा मानो, तो आपरेश होगा, आप जी, आपकी बेटी खाना नहीं बनाती, सर वो उसको MGI में लाइबरेट के नोखी मिल गई, और गवर्मेंट के तरफ से पास में घर भी मिल गया है, तो तो चीक है, तो फिर अमारिया हो जाए, लेकिन सर वो, अब वो बात ये नहीं रही, रुकू बदल गई है और वैसी भी अपनी ममी की साथ पार्टी में गई है, तेर से आएगी, चलिए, चलिए, कमान, कमान, विल आप समफन, कमान, हाई तुम्हारी हिमत कैसे हुई मेरे बेडरूमे आने की मैंने यहां ले आया था, रुकू, भूख बहुत लगी थी, इसलिए हमने खाना, बेडरूम में मंगा लिया अगर तुम इसे यहां ले भी आये शाम, तो ये बिस्तर पर कैसे बैठ गया, इसे ये क्यों याद नहिरा, कि ये मेरा बिस्तर है, और ये एक अच्छूत है मुझे याद रखना चाहिए था, कि मैं एक अच्छूत हूँ, कुपल बावु है सर, चीके का मुँ अगर खुला रह जाए, तो कम से कम घर के कुट्टे को याद रखना चाहिए, कि उसमें मुँ ना डाले, मुझे माफ कर दीजिए, अएन्दा इसी गलती नहीं हो कि तोड़ दिया न उस घरीब का दिल, पतम कर दिया न उसका इस घर से रिष्टा, रिष्टा जोड़ना है तो तुम जोड़ो, शाम, मैं तो आज से इस विस्तर अभी नहीं सूंगी रुको, मेरे मना करने पर भी तुमने ये मर्सेडिस वापस नहीं की शाम, शायद तुम नहीं जानते, रुको ने जो चाहा है हमेशा पाया है रुको, बिसनस में से इस तरह पैसा निकाल कर कार खरिदना अच्छी बात नहीं है, तुम तो जानती हो, ये पैसा करजे का है तुम से कौन पैसा मांग रहा है, तुम तो जानते हो, मैं किस पापा की बेटी हूँ, डून बॉदर, उसकी पेमेंट हो जाएगी तुम तो जरा-जरा सी बात पर रूट जाती हो तुमने मुझे ओफिस में क्यों बुलाया है तुम्हें एक सपाइज देना चाहता हूँ, आज शाम हम दोनों एर मौरिश से पैरिस जा रहा है पैरिस, किस कुशी में? देखो न, हमारा हनीमून ने हुआ, तो हमने सोचा, वहां पर बिजनेस कांफरेंस है, तो हनीमून का हनीमून काम का काम थैंक यू वेरी मुच शाम हनीमून की इतनी भी क्या जल्दी अब भी काम कर लो साल-दो साल के बाद हनीमून मना लेंगे इस वेरी गुर आइडिया, इस वेरी गुर आइडिया चंद रुपों की तो बात है, टिकेट भी क्या वापिस करनी है तुमारी टिकेट पार देए कर दो कर दो स्थान पार कर दो फटर लाहँ लेभा लेडिकर रॖसांस 똗 बुलोर लेफ है झाल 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 मैं पूछता है कौन है इस घर में जो मेरी बीवी की जिन्दगी के साथ केल रहा है मेरी जिन्दगी के साथ केल रहा है पूछने से पहले ये मत भूलो इस घर में रहने वालों ने तुम्हारे जिन्दगी को जिन्दगी बना दिया वहना वो जिन्दगी थी ही क्या मामी उस जिन्दगी में मैं बहुत सुखी था बहुत सुखी था घम से किसी का बैंक बैलेंस मेरे मुँपर तमाचा तो नहीं मारता था मेरी इजद मेरी खुदारी का गला तो नहीं गोडता था आईंदा शाम, हमारे पास इतने पैसे हैं, जिसके सूसे मेरी बेटी, तुम्हारी जिन्दगी के सारे कल और सारे परसों खरीच सकती है। पहले तुम अपना आज तो ठीक कर लो, फिर दूसरों के सारे कल और परसों खरीचती रहना हो, बीवी तो तुम कभी न अच्छी बन सकी, लेकिन मा इतनी बुरी बनोगी, इसकी उमीद न थी। आप इस अतना इंसान के लिए मेरी इज़त उचाल रहे हैं। इज़त तो तुम उच्छाल रही हो अपने दामाद को अदना इंसान कहकर, अपनी एक लोती बेटी को जुए और रेस खेलने की गंदी आदक डालकर, याद रखना, तुम्हारी जैसी माएं एक दिन बहुत पश्टाती हैं, बहुत। आप जैसे आउलाद के दुश्मन बाप, दुनिया से चले जाने की बाद ही आउलाद को खुश ही दे सकते ही। ऐसा मत कहूं ममी, हैं। भगवान करे पापा की उमर हजार बरस की हो। I love you, पापा। सुन लिया, शाम। रुकु दिल की बुरी नहीं है। एक बात तो मानोगे। आपकी कई हर बात, मेरे लिए खुक्म है। मेरी आँख बंद हो जाने के बाद मेरा सब कुछ रुकु का है, तुम्हारा। और तुम अभी अभी देख चुके हो कि रुकु में बच्पना अभी तक बेवकुफी की याद तक है। इसलिए मैं चाता हूँ कि तुम अपने बिजनेस में मेरा पैसा लगा लो। लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं, मैं आपसे करजा नहीं ले सकता। तो ऐसा करो शाम, रुकु को पार्टनर बना लो। लेकिन सब पार्टनर्शिप में आज में अपनी मर्जी का मालिक नहीं रह जाता। मेरा हुकम नहीं मान सकते है। तो मुझ पर ऐसान तो कर सकते हो। नहीं बाबुजी, आपने आपको छोटा मत बनाये। आपका हुकम मेरे लिए भगवान का हुकम है। हलो। हलो बाबा, मैं राधा बोल रही हूँ। हाँ राधा, बोल बिटिया। बाबा, आज मुझे पहली सैलरी मिली है। और मैं चाहती हूँ इसे शाम बाब और रुकमिनी जी पर खर्च करो। उन्हें लंच पर इन्वाइट कीजी ना बाबा। अच्छा, एक मिन राधा। सर, राधा बीटी अगर फोन है। उसको अच पहली तंखा मिली है। आपकी शादी पर नहीं आ सकी थी न, अच्छा चाहती है कि आप और रुकमिनी जी हमारे यहाँ लंच पर आजाए। लेकिन रुकमिनी जी तो... नहीं नहीं याँ, मैं रुकु को लेकर आऊंगा। हम आएंगे लंच पर, दोनों आएंगे। हलो, रादा, हाँ हाँ, वो दोनों आएंगे लंच पर थे। थेंक यू बाबा, थेंक यू बरी माच। लुकु, बिजनेस को मदर नजर रखते हुए, मैं तुमारी तरफ से किसी को जुबान देया है। अब तुमारी हर बात मन्जूर है। तो फिर जल्दी से त्यार हो जाओ, कहीं लंच पर जाना है। कहाँ? जब वादा किया है, तो सवाल क्यों कर रही है। ओके, चलो, मैं चलती हूँ, लेट्स गू! मैं जानता हूँ, तुम इनकार नहीं करोगी। इसलिए बताए देता हूँ, वो हमारे गोपाल बाबु की… क्या? गोपाल बाबु की यहां खाना खाने जाना होगा। उस अचूद के घर जिसे मैं स्टैंड भी नहीं कर सकती, उसकी रोटी खानी होगी। लेकिन मेरी बात तो सुनो। मैं कुछ सुना नहीं चाहती। यह किसी मासूं के अर्मानों का सवाल है। चहनलू मैं कैसे अर्मान kto यह मेरी जुबान का सवाल है। तुम कह सकते हो तुमारा पार्टना नहीं माना। मैंने थुमसे कोई बड़ी चीज नहीं मांगी है रोकू। मुझे तुमसे ये उमीद न थी, कि तुम इतनी चोटी चीज़ मागोगे, मैं नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी और हाँ, आइंदा याद रखना कि अब तुम अकेले मालिक नहीं हो, तुम्हारी कोई बराबर की हिस्सेदार भी है कर्णार भी है कर्णार कर्णार जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी वम का सावर भी है दसके उस पार जाना पड़ेगा मुवड़ेगा जाना झाल palाग जैे जैँ खैशी धार thing जैँ एार टब आ пण लूवरा का सावर दिल जाके जाएब़े गया नाइस वहाँ एक मयाँ यूश्स छी का जाएब है जिसका चितन ना ओवा चल यहाँ पर उसको सावा तुर्दनी मिलेगी अचितन ना ओवा चल यहाँ पर उसको सावा तुर्दनी मिलेगी पूल जीवन में गर ना पिले तो काटों से भी निभाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा है अगर दूर मंज तो क्या रास्ता भी है मुश्की तो क्या रास्ता भी है मुश्की तो क्या रात्तारों भरी ना मिले तो दिल का दिल जलाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है जिन्दगी तो गाना पड़ेगा जिन्दगी तो पहली भी है सुख दुख मती सहरी भी है जिन्दीगी एक पहेरी भी है सुख दुग की सहेरी भी है जिन्दीगी एक वचल भी तो है जिसे सब को निभाना पड़ेगा जिन्दीगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी चंता सागर भी है खसके उस पार गाना पड़ेगा आप शामबबू आईये ना तुम रहा था हो? जी हाँ बड़ा अच्छा कीट का रही थी जिन्दगी गम का सागर भी है आपकी आखों में आशू है खुशी के आशू है अरे आप अकेली? हाँ वो अचानक उसकी तबियत खराब हो गए आईये ना सर प्लीज अंदर आईये आईये शाम बाबू, मैं पापा की जरीए आपको इतना जानती हूँ कि आप भी अपने आपको नहीं जानते होंगे अचा, कितना? इतना बाबा आपकी इतनी तारिश करते हैं कि अगर आप सुनेंगे तो खुशी से फूले नहीं समाएंगे नहीं भाई, नहीं मैं फुलना नहीं चाहता, क्योंके पहले ही बहुत सुना है आप बहुत अंबिश्यस है आपके सपने तो आसमान से भी उचे है सपनों को पूरा करने के लिए प्रेरना चाहिए रादा रुकमिनी जी के होते, प्रेरना के क्या कमी है आपको हाँ रादा, कोई कमी नहीं आपकी हर सांस से लगता है, आपके मन में कोई तूफान है जिसे आप रोकने की कोशिश कर रहे हैं पर वो थम नहीं रहा एक तुफान हो तो रोकूं, रादा, हजार हो तुफान है चलो कुछ और बात करते हैं और बात आप कैसे करेंगे शांबाबू? जवाब का मन ही शांथ नहीं? तो कैसे शांथ करू अपना मन, रादा अपने सारे दुख मुझे दे दीजे तुम्हें दे दू नहीं रादा जिसका बोज है उसी गुटन होगा जब बोज हद से ज्यादा बढ़ जाए तो बांट लेना चाहिए मैंने आपके खुशिया तो नहीं मांगी दुख मांगा है क्या आप मुझे वो भी नहीं दे सकते क्या बाते हो रही है कुशनी बाबा बस यहीं तुम्हारे बाबा ने बताओ कि तुम एमज़ाई की लाइबरेरी में काम करती हो जी हां लाइबरेरियन हो अरे बाते ही करोगी या खाना भी खिलाओगी जाने कुछ जीनी चाहता मगर जाना तो पड़े गए बहुत अच्छा कीत था, बहुत अच्छा खाना था और इन दोनों से और इन दोनों से बहुत अच्छे हैं आप लोग और आपका अपना पना कि अच्छा के लिए दवाई लेन जा रहा हूं दवाई रुको रुको क्या रुको शोर मचाने की क्या ज़रूरत है बेबी की तबिया खराब है लेडी डॉक्टर एक्जामेन कर रही है लेडी डॉक्टर इसका मतलब खुशकवरी है है ना है ना खुशकवरी वो तरसल बात यह के वो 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 ओपरेशन करना जरूरी था ओपरेशन कैसा ओपरेशन कब हुआ था यह ओपरेशन आप लोगों ने कोई अहतियात नहीं बरती एहतियात किस बाद किया अपरेशन के बाद अपरेशन कैसा ओपरेशन था डॉक्टर क्या हुआ रुक्टर को ताज्यूब है मिस्टर शाम आपको तुम आलूम होना चाहिए रुक्मणी को चार-पांच साल तक बच्चा नहीं चाहिए था इसलिए उनका ओपरेशन किया गया था लेकिन जो एहतियात मैंने बताई थी वो बिल्कुल नहीं बरती गई रुक्मणी आठ-ठाट घंटी तक स्विमिंग करती रही उसका नतीजा यह हुआ के क्या नतीजा हुआ बोलिया न अब रुक्मणी कभी मा नहीं बन पाएगी पती पत्नी के पीच विष्वासी सबसे बड़ी चीज होती है रुकु तुमने मेरे साथ विश्वासगाद किया है बहुत बड़ा विश्वासगाद किया है देखती नहीं बेबी के दबियत इतनी खराब है और उपर से तुम उसे परिशान कर रहे हो आप बीच में मत बोल का ख्याल करना चाहिए प्लीज आप बाहर चाहिए प्लीज तेख लिया मा क्या किया तुम्हारी बहुने ये तो अच्छा हुआ कि बहुत पहले तुम्हारी आखे बंद हो गई वरना तुम ये सद्मा कभी प्रदाश नहीं कर पाती अब अब इस घर में कभी चिराग नहीं चलेगा कोई कुडिया पैदा नहीं होगी तुम्हें बच्चे की पड़ी बीवी की नहीं इतने घटिया और स्वार्थिया आत्मी हो तुम्हां बेभी बिमार पड़ी और तुम इस मुर्दा तस्वीर के सामने नाटक कर रहे हो नाट हुआ हुआ है अब पता नहीं क्यूं चलाया पस्यों चलाया चारी श्राश्म बबू आप जल्दी में हैं क्या आप पांच मिट मेरा इंतिजार करेंगे लाइबरेरी बंधने का समय हो गया है एक बात पूछू आपसे आप इतना लड़ती क्यों है अपने आपसे नहीं तो आपकी चहरे से साफ दिखाई दे रहा है कि आपका मन और आपका दिमाग दोनों उलच रहे हैं अपने आपसे इसी उलचन को तो सुझाना चाहता हूं रादा मकर कैसे मन में मुस्कराईए दरद अपने आप भाग जाएंगे मुस्कराईए ना प्लीज आपको फुटबॉल मैच पसंद है अपने अपने आपको अपने आपको फुटबॉल की किसमत देखो रादा ठोकरे ठोकरे लिखियों उसके नसीब में अपने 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 आपको फुटबॉल करें अपने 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 घर चल्दी जल्दी पहुशने की कोशिश करें आपको कॉफी पिला कर भेजती लेकिन सेकंड वर्निंग हो चुकी है और आपको चालीस मील दूर जाना है इसलिए आपको नहीं रोकूंगी संभाल कर जाएगा शाम बाबू तुम तो यही बैठे रहते हो कभी इस राधा को भी कार में छोड़ने आओ तो तुम्हारे चर्णो की धूल भी मुझे मिल जाए तुम तो अंतर्यामी हो आज शाम बाबू मन में कितना बड़ा तूफान लेकर आए थे उनके मन को शांती देना का नहीं शांती हो तुम मुझसे बहुत नाराज हो अब तुम्हारे बीच में रही क्या गया है ऐसा मत कहो शाम यह सच है कि मैं चार-पांच साल तक मा बनना नहीं चाहती थी लेकिन मैं मा कभी न बन पाऊंगी यह मैंने नहीं सोचा था आज मैं खुद बहुत बच्ता रही हूं पता नहीं क्यों मैं ममी की कहने में आ गई न अज़र कर्घून के खिवकी नहीं बताने चाहती थी तो यही तो फ़र्क ना कमार् divide ममी कि उसने इसने तुम्हें पिविभी रहने नई दिया मा बनने नहीं दिया से तुम्हें उसने तुम्हें सेक्स और अयाशी की जीती-जाक्ती तस्वीर में बदल दिया दुवारा ये बदन, ये शरीर अब दो प्यार बरी आत्मों को मिलाने वाला मंदिर नहीं रहा है तुम मेरी बेजज़ति कर रहे हो, मेरा अफमान कर रहे हो रुकू अपमान तो तुमने मेरा किया है, मेरे प्यार का किया है अपमान तो तुमने अपने उस पवित्र शरीर का किया है, जो एक माँ बनने का दर्जा पाता है क्या क्या बक रहे हो तुम, गालियों पर गालिया दिये जा रहे हो तुम मैं सिर्फ तुम्हारी बीवी ही नहीं, एक औरत दी हूँ आज तुम्हें बीवी के अभिमान को गाली दी है, औरत की इज़त को गाली दी है और सच पूछो तो श्याम, ये तुम नहीं, तुम्हारा गुरूर बोल रहा है तुम्हारा पैसा बोल रहा है और तुम वो आदमी रहे ही नहीं जिसे मैंने प्यार किया था अब भगवान जिस दिन तुम्हें उसी फिशर मैं उसी मच्छुआरे की जगा पर लाकर खड़ा कर देगा शायद तभी तुम फिर मेरे प्यार की काबिल बनोगे मैं तो नहीं भगवान सिधा करेगा तुम्हें वहीं बदना लेगा तुमसे गर्ट सब्सक्राइब गजब गया है कि अधर निया शिप डूप गया है उसके काम कर ने वाला हरा अधमी लापता है सब किया है लेकिन कोई जवाब नहीं है फिर से बता कीजिए प्लीज हलो हलो है यह यह अनर्थ हो गया गुपाल बाबू हेलिकॉप्र वापिस आगे सर्च पार्टी वापिस आगी कोई पी नहीं बचा आगा उसका तो इंशुरंस भी का तो मोगया था कि यह भी नहीं पूछोगी राट दिन में आफिस में क्या कर रहा था अब तो इन बातों की आदत हो गई है मुझे कि मैं अच्छे तरह जान गई हूं कि शाम का दूसरा नाम काम है कि तुको ताने देने का भी वक्त होता है आज आज तुम्हारा शाम ता भार वर्बाद होकर घर लोटा है मैं तुम्हें ताने दे रही हूं मेरे पास जगडा करने के लिए वक्त नहीं है मुझे पार्टी में जाना है और मुझे पहले ही देर हो चुकी है मेरे कहने है कि बाव जो तुम तुम पार्टी में जाओगी ओ कमोन शाम पहली आमद बुझाओ बोलो क्या हुआ हमारा जहाज जो यहां आ रहा था रास्ते में तुपार में गिरा और तूप गया तो क्या हुआ इंशुरंस क्लेम कर लेंगे इंशुरंस कटम हो गया था इस तुपारी रात में जहाज पर काम करने वाला हर वो आदमी उसके साथ ही डूप गया और मर गया कोई नहीं बचा है मरने वालों का अफसुस हुआ शां रही इंशुरंस की बात तो जिस कपनी के करता धरता गुपाल बाबु जैसे लोग होंगे उसका यही हाल होगा एनिवे सीव लेटर क्या आफ़ी में जाना जरूरी है गवर्णार सहाब की पार्टी है और जब पार्टी में जाने के लिए हां कहा था है तो मालूम नहीं था कि जहांज डूप जाएगा आप तो मालूम होगी है तुम को भी अच्छी तरह मालूम है कि यह सवसाइर के वह लोग जिनके यहां पार्टी में न जाने से वो बुरा मान जाते हैं तुम्हान रिपना सीकले लोगों का ख्याल है लेकिन उन लोगों का ख्याल नहीं है जिनकी बीविया जिनके बच्चे वितव назв अनात हो गये हां कहले तुद्या मरने वालों का अफसोस हुआ अब और क्या करूं जिनको मैं जानती तक नहीं जिनको मैं मिली तक नहीं उनका सोग मनाओ तुम्हारे साथ बैठकर उनका मातम करूं नहीं नहीं रुको खुशिया मनाओ आज आज तो तुम्हारे जश्न की रात है तुम्हारा कोसना तुम्हारी बद्धुआ उपर वाले ने सुन लिये हां यही ना उफ जब तुम ताना मारते हो श्याम तो तीर की तरह आर पार हो जाता है हुआ है आख तुम्हार राफ पान आने वाला है दूसी वार्निंग में हो चुकी है अब आप ताज आ रहे साथ तीसे वार्निंग में हो चुकी है अगरा क्या क्या झाल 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 आप इतने बड़े तुफान में घर से निकली क्यों अगर कुछ और हो जाता तो कर्मे तुफान इस तुफान से ज़्यादा गिराया था इसलिए याचलाया कर्मे तुफान इसलिए याचलाया थाचलाया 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 कर्मे अगरदा तुफान कर्मlex पड़ुया थाचलाया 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 उस पर काम करने वाला हर आदमी डूब के मर गया कोई भी नहीं बचा उसे मुझसे उनकी बीवी बच्चों की हालत हालत देखी नहीं कहीं कहीं आदमी पर आदमी बाला हर आदमी इंडर आदमी कोई देखी यहीं कि भालत है कहा हा आदमी कहा हो आदमी करा आदमी बालत है कर दोड़ान दोड़ान आइए आए चान आएए कर दो कर दो था चान आए हम कर दो अपता आए मुझे जाना चाहिए खत्रा उठा कर तो आप घर से चले आए लेकिन इस तुफानी रात में मैं आपको वापस नहीं जाने दूंगी समझने की कोशिश करो रादा कुछ भी हो जाए मैं आपको जान का खत्रा नहीं उठाने दूंगी आपको मेरी कसम है शाम बाबू तूफान थमझाए तब आप चले जाएगा यह तूफान भी गुजर जाएगा यह रात भी गुजर जाएगी लेकिन किसी ने अगर इस रात को काली रात का नाम दे दिया तो फिर तुम क्या करोगी हाँ नाम दे देने से राते कालिया उजली नहीं हो जाती शाम बाबू लेकिन इस उजले रिष्टे को समझेगा कौन रादा हम दोनों के इलावा अगर कोई तीसरा होता या तुम्हारे बाबा भी होते तो मैं रुख जाता बाबा से भी बड़ा गवा देदू तो सबसे बड़े गवा वो है कौन है? मैं वो बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ आपको किससे मिलना है? अजी जिससे मिलना है वो अंदर ही है अरे शाम अरे भाई कल रात इतने बड़े साइकलोन और तुफान में तुम घर नहीं लोटे तो सब परिशान हो गए तुम्हारी तलाश में गुमते गुमते मैं इदर से गुज़र आथा कि अचानक तुम्हारी गाड़ी की इतनी बुरी आलत देखकर मैं गबरा गया लेकिन आप तुम्हारी इतनी अच्छी हाले देखकर मेरे दिल को तसली हो गई आप एक मिनिट बाहर जाएंगे? हाँ भई तुम कपड़े वपड़े बदलो मैं बाहर तुम्हारा इंतजार करता हूँ भादा मेरी जिंदगी तुपानों से गिरी है अगर फिर कभी मुझे तुम्हारी जरूरत पड़े तो क्या मैं यहां सकता हूँ? रुकमिनु जी के पती के हैसियत से आएंगे तो मेरे घर के दर्वाजे अपने आप खुल जाएंगे नमस्ते अंकल नमस्ते अरे रुकमिनु जी आप? आप नहीं अंकल मैं तो आपकी बीटी की तरह हूँ रुकू के गर पुकारे मुझे मुझे गरीब के खर पर आप फिर आप कहा आपने मैं आपसे अपनी हार गलती की माफी मांगने आई हूँ मैं आपने किये पर बहुत शर्मिंदा हूँ अंकल नहीं बेटी तुम तो मेरे राधा की तरह हो? वो घर में नहीं है क्या? कौन राधा? जी मैं आप दोनों को आज शाम अपने घर खाने की दावत देने आई हूँ दावत? जी हां अंकल अब मुझे एहसास हो गया है कोई छोटा बड़ा नहीं होता और फिर राधाजी और आप तो शाम की जिंदगी का एक खास हिस्सा है लेकिन हमारा दावत में आना ठीक होगा क्या? वाँ बड़े बड़े लोग होंगे इसका मतलब है आपने मुझे अपितक माफ नहीं किया नहीं नहीं बिटी ये बात नहीं है आपको राधा जी की किसम अंकल आप उन्हें जरूर साथ लेकर आएगा आज मैं सब को बता दूंगी कि हरी जन पूजा के लायक होते हैं और हां अंकल शाम को मत बताएगा कि मैंने आप लोगों को बुलाया है हम उन्हें सप्राइज देंगे मैंने इन्वाइट किया है मैंने इन्वाइट किया है आपको सर्प्राइज देना चाहती थी अच्छा किया ना हाँ बहुत अच्छा किया अच्छा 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 नमस्ते रूख्मिनी जी नमस्ते से अच्छा यही राधा जी है ना यह आपके लिए थैंक यू बिहारी यह फूल ले लो अच्छा अंकल राधा जी इतनी खूबसूरत है यंग है शादी नहीं कि इनकी जी नहीं हमारी विरादरी में लड़की अगर पड़ी लिख जाए तो अच्छे लड़के मिलना दरा मुश्किल हो जाता है तब तो राधा जी की नजर किसी बड़े घर पर होगी वेटर विस्की जी में नहीं पीती ओ आइसी खुले आम ना पीती हो तो कुकु कुला में मिलवा दू जी नहीं में सच मुछ नहीं पीती Excuse me लुकू लुकू यह क्या रवाईया तुमने उन्हें बेज़त करने के लिए यहां बुलाया कैसी वाते करें डाली मैं तो खास मेहमानों की खास खातिर कर रही थी मुझे गलत मत समझो अंकल आये ना जी राधा जी को यह ले आएंगे आये ना लीजी अंकल नहीं जी मैं तो पीता ही नहीं वो भी नहीं पीती आप भी नहीं पीते नहीं है चलो हम ही पी लेते हैं जैसे विबारी अगर आपने कुछ भी कहा तो उनके महमान क्या सोचेंगे पाटी खतम हो जाने तक कुछ मत कहिए आपको मेरी कसम है रुकमनी सुना है आज पाटी में कैबरे का प्रोग्राम है I'm sorry friends वो कैबरे आर्टिस तो धोका दे गई Don't worry, don't worry खास महमानों के लिए खास आइटम तो पेश करना ही पड़ेगा Very good धार प्रोग्रोग जाओए क्एंश क्षेश करेंष कि अवा क्षेश जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे जब अपनी हो जय बेवफा तो दूटे जोली सूरत वाला है जान बदलते देखा हमने अपने प्यारों का इमान बदलते देखा दिल की रुसुआई है सनम हर जाई है जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे दिल ने जिसको प्यार किया है उसे ने दिल को थोड़ा किसके हाथ पेखा तेर देखो किसके हाथ को छोड़ा जब अपनी हो जय बेवफा तो दिल तूटे अपने जब पीज़ाने बनकर पैखिलने सजाए हम भी इनके दिल से खेजे क्यों पेजे रह जाए अपने जब दिनाने बंकर में दिल में ये सजाए हम भी उनके दिल से खेले क्यों पेजे रह जाए उन्वों हम समझेंगे अब तो हम फुलजींगे जब अपनी जब अपनी हो जाए बेवखा तो दिल दूटे जब दिल दूटे तो रोए क्यों हम गाएं दूटे हम नाचें दूटे हैं जब अपने जब अपनी हो जाए बेवखा तो दिल दूटे जब अपनी हो जाए बेवखा तो दिल दूटे अच्छा किसी ने मुझे छू लिया तो आग लग गई तुम्हें और जब तुम किसी गैर वारत के साथ रात गुजार आए तो मेरे तन्मन में कैसी आख लगी थी पता है तुम्हें कैसी आख कौन सी रात किस औरत के साथ किस औरत के साथ खाओ इसके सर की कसम और कहो कि 9 आउगस की तुफानी रात तुमने इसके साथ गुजारी थी या नहीं को चुप रहो मैं इसे पूच रही हूं बोलो जवाब दो गुजारी थी या नहीं हां रुकू मैंने वह रात गुजारी थी कि लेकिन वहरांब में दिन के उजाले से भी ज्यादा उजली थी वह रात थी मैत राधटे के किनारे मैं था उस किनारे राधटी और रात हम दोनों के बीस से उल भी बीश कि नंगे हालात को अलफाजों की पोशाक से ढखने की कोशिश मत करो शाम इसकी सौगन खाकर कर को कि तुम इसे प्यार करते हो या नहीं हा करता हूँ कि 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 तुम इसक नहीं है शाम ठीक है ना उसका नाम मतली जी पापा मैंने उसका घर हमेशा के लिए छोड़ दिया है तुमें घर छोड़कर नहीं आना चाहिए था रुपकू मेरे घर छोड़कर चले आने पर आपको इतराज है उसे पूछिए तो सही कि मैंने ऐसा क्यूं किया क्यूं किया पापा शाम ने एक अचूद लड़की को मेरी सौतन बना दिया नहीं नहीं शाम ऐसा नहीं कर सकता नहीं कर सकता शाम सुना तुमने रुपकू क्या कह रही है कुछ नहीं बाबुजी लोकू घर छोड़कर आई है मैं उसे लेने आया हूँ इससे जादा मेरे प्यार का सबूत और क्या हो सकता है सुलिया तुमने रुपकू पापा आज इन्होंने भरी महफिल में लोगों के सामने उस अच्छूद लड़की के सर पर हात रखकर इस सच्चाय का इकरार किया है कि वो इनकी प्रेमी का है रुकू यह पती-पत्नी का मामला है घर चलकर आपस में निपट लेंगे रुकू घर चलो रुकू घर ले जाओ उस सौतन को जो मेरी बेटी किसीने पर मूं डल रही है इसे ले जाने की क्या ज़रूरत है तुम चुपड़ा हो एक पती अपनी पत्नी को घर ले जाने आया है और उसको ले जाने का पूरा हक है सारा हक तो इसे ही है अपनी बेटी को तो पूछाओ क्या वो जाएगी जरूर जाएगी ओखो कैसे जाएगी जी-जाजी जबके रुकू को मालूम है कि मैंने खुद अपनी आखों से शाम को रादा के साथ उसके घर में देखा है उसके बेडरूम में देखा है आगे क्या कहूं मुझे तो शरम आएगी बंद करो अपनी गंदी जबाम आप तो हमेशा ही हमारी जुबान बंद करते रहें क्या आपको अभी पता नहीं चला कि इसलिए दौलत के लिए ही रुकू को फसा आया था तुम दोनों भाई फैनों ने जिन्दगी में सिवाए तो क्या और मुझे दिया ही क्या है और अब रुकू का घर उजाड़ने में लगे हुए हो रुकू मैं तुमसे आखरी बार कहता हूँ अपने घर चाओ आपके कहने से क्या होगा मैं इसे नहीं जाने दूगी अब अब ये इससत रहे गई है मेरी इस घर में क्या हुआ बाबजी इन्हें मार के मुँमें धकल को फुच्ता है क्या हुआ तबाउ दाओ तबाउ दाओ दाओ अपने तवा की दिये मुदे बदके चारगा तवा की दिये मैं आपनों सामें हाँ चोडता हूँ इस समय खामोश रहे हैं कुछ मत बोलिए प्लीज, डॉक्टर कुबलाइए प्लीज निका प्लीज कवी ने यह सब तेरी बज़े से हुआ है आप, आप मुझे पर घर्लत इर्जाम लगा रहे हैं हट जाए मुझे इनके चरण छू लेने दीजे अबटार जो अपने आप अपित्र हाद से इनके शरीर को हाथ लगाया लुकू, एक बार सिर्फ एक बार मुझे अपना सर इनके चर्णों में जुका लेने दो मैं तुम्हारे हाथ जोडता हूँ वेकारियों की तरह भीग क्या माँग रहे हो निकल जो यहां से काट्स धक्ये मार की बार निकाल दो इसे I say get out मैं कहता हूँ अब यहां एक पल भी रुकने का धर्म नहीं है सिर्फ बेजज़ती हो जाती ही तो हम सह लेते हैं लेकिन यहां जो बदनामी हुई है उसके बाद हम कहीं मूँ भी नहीं दिखा सकते हम यहांसे अभी चले जाएंगे कहां चले जाएंगे बाबा तो छोड़ दे हम नौकरी क्या किया है मैंने बाबा आप भी शक करने लगे हैं मेरी पवित्रता पर मैं मान भी जाओ राधा लेकिन दुनिया तो नहीं मानेगी रुकमिनी जी तो नहीं मानेगी रुकमिनी ने हमेशा राधा पर शक किया है बाबा प्रिष्णो राधा के पवित्रे रिष्टे को घलत समझा रही दुनिया की बात, दुनिया वालों ने तो सीता जैसी देवी को भी नहीं छोड़ा था सीता ने अगनी परिक्षा देकर अपने सच्चा ही साबित की थी तू कौन सी परिक्षा दे सकती है तुम जो भी परिक्षा चाहो ले लो बाबा तो चली चली यहां से, शाम बाबू की जिंदगी से इतनी दूर, इतनी दूर कि फिर रुक्मिनी जी और शाम बाबू को हमारी ख़बर तक न मिले राधा शाम बाबू रुक जाओ राधा बाबू दर्वाजा खोलिये नहीं, दर्वाजा नहीं खुलेगा आज सारे जमाने ने मुझ पर दर्वाजे बंद कर दिये आप तो ऐसा मत करिये जिस गोपाल को आप जानते हैं, वो आपका नौकर था यह गोपाल एक लड़की का बाप है दर्वाजा नहीं कुलेगा राधा, प्लीज, प्लीज इन्हें समझाओ न बाबा, खोलिये न, प्लीज नहीं, राधा नहीं अब यह दर्वाजा इनके लिए नहीं कुलेगा राधा, इस वक्त मैं तुमारी रुकमनी के पती के हैसियत से आया हूँ अब तु दर्वाजा खोलो राधा खोलिये न, बाबा वो इनसान तिल तिल तूट रहा है मन में न जाने कौन सा तूफान लिये, वो यहां आये मैं आपके आगे हाथ जोडती हूँ, बाबा बस थोड़ी देर के लिए नहीं, राधा नहीं हूँ इने वो शफर मुश्ध च्नाउद जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी गम का सागर भी है असके उस पार जाना पड़ेगा जिन्दगी एक एहसास है तूटे दिल की कोई आस है जिन्दगी एक एहसास है तूटे दिल की कोई आस है जिन्दगी एक पनवास है काट कर सब को जाना पड़ेगा जिन्दगी त्यार का गीत है किसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी बेवफा है तो क्या अपने रूठे हैं हमसे तो क्या जिन्दगी बेवफा है तो क्या अपने रूठे हैं हमसे तो क्या हाथ में हाथ ना हो तो क्या साथ धिर भी निभाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी एक मुश्कान है तर्दगी कोई पहचान है जिन्दगी एक मुश्कान है तर्दगी कोई पहचान है जिन्दगी एक महमान है छोड़ संसार जाना पड़ेगा जिन्दगी प्यार का गीत है इसे हर दिल को गाना पड़ेगा जिन्दगी गम का साबर भी है असके उस पार जाना पड़ेगा जिन्दगी एक मुश्कान है जिन्दगी एक मुश्कान है हाँ तो वकिल सहाब, पापा की विल पड़िये मैं राय बहादुर प्राननाथ पाशा, सानफ शरी विनोत कुमार पाशा, अपनी सारी जायदाद, कारोबार, सारी फाइनसिंग कमपनी और जो कुछ भी मेरा है, सब अपनी बेटी रुकमनी और दामाद शाम मोहित की नाम करता हूँ अगर मेरे दामाद शाम मोहित का एक्सिडेंट हो जाए, या किसी हाथ्सा की वज़ए से उनके मृत्यू हो जाए, या मेरी बेटी बेटी रुकमनी को वो तलाक दे दे, तो सारी जाइदाद की मालिक मेरी बेटी रुकमनी होगा मेरी पत्नी श्रीमती रेनू प्राननात पाशा जो मेरी बेटी की सौतेली मा है उनका मेरी जादाद पर कोई हक नहीं होगा सिर्फ अपने खर्च के लिए उन्हें दो हजार रुपए हर महीने मिलते रही है मेरे साले संपतलाल जो के हमारी कमपनी में बताओर पियारो खामखा काम किया गरते हैं उन्हें इस नवकरी से फॉरन हटा दिया जाए और उनकी तनखाद पांच दजार रुपए महीना बंद कर दी जाए बताओर जेब खर्च उन्हें छिर्फ 200 रुपए महीने दिये जाए 焦्धि की पाराई गयादात पर कहीं आ है लिख दीदी के साथ उनने सरसर जयात्ती की है मामा जी, ममी, आप परिशान मत होए अब सारी जाइदाद और फैसलों की मालिक तो मैं ही हूँ और फिर आप दोनों की सिवाए अब मेरा है ही कौन जीती रहो बेटा, जीती रहो, हम तो हमेशा से ही तुम्हारे इसलिए तो हमनों उस राज का भी पता लगा लिया है जिसका किसी को भी पता नहीं कौन सा राज ममा जी? शाम जीजा जी से शिप खुरिदने के लिए रुपया उधार लेना नहीं चाहता था लेकिन जीजा जी ने एक उमनाम ट्रस्ट बना कर शाम को एक नहीं चार-चार शिप खुरिदने के लिए क्रोड रुपया उधार दिया था और उस ट्रस्ट के ट्रस्टी यही वकील साहब ते हाँ तो वकील साहब बताईए ना शाम भी तरफ कितना रुपया निकलता है असल वसूद मिला कि हमने हिसाब लगाया है 93 क्रोड असल और 33 क्रोड सूद कुल मिलाकर एक अरब 26 क्रोड रुपया उनसे वसूद करना है तो फिर वकील साहब शाम से अब ये पैसा कैसे वसूद होगा अटेश्मेंट अटेश्मेंट क्या करेंगे वकील साहब उसने तो अपना सारा हिस्सा उन लोगों की फैमिलीज में बाढ़ दिया है जो उसके जहाज में डूपकर मर गया थे उनके नाम अभी भी कुछ प्रॉपर्टीज बाकी है इनने अटेश्मेंट करके कुछ तो वसूल किया जा सकता है तो फिर हमें फॉरन अटाज्मेंट करा लेना चाहिए बेबी हाँ इससे पहले के वो अपनी बच्ची-बची प्रॉपर्टी बेजते हमें फॉरन कदम उठाना चाहिए रुकमनी बेटे अगर शाम की सारी प्रॉपर्टीज अटाज करवाना चाहती हूँ तो इस फकालत नामें पर दस्तखत करते हैं यॽाम कर दो हूँ आवरेश चाहिया जाओटना विज्टन पर शिह बेड़ा प्रॉपर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्श कुणकी कामडर दिजिये इसे और इसे ये भी बता देजिए कि इसके सारे शिप्स, सारी बोर्ट्स, घरबार, सारे आफिसेज और बैंक अकाउंट सब को ड़क कर दिया गया है And now, you get out of the ship मैं वो फला हूँ, जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ Keep it कार दरवाजा खुलो आपके लिए अंदर जाना मना है क्यों बड़ी में चापको हुकुम है आप अपनी प्यारी चीज भूलाई थी सोचा याद आने पर दुख होगा इसलिए यह गाड़ी देने आया हूँ गाड़ गाड़ी की चाबी ले लो दुख्मानी जी बाबी जी का बिजनस बहुत बड़ा है तरह उशारी से संभाद लिएगा गलत हाथों में पर जाने से कुछ भी हो सकता है मुझे तुम्हारी राय की जुरूरत नहीं मैं जानती हूं मुझे क्या करना है ठीक कहती है आप यह कुछ ऐसी प्रॉफिटिस के पेपर्स हैं जिसके बारे मैं आपको भी पता नहीं मेरी जितनी भी कुड़की वी चीजों से अगर बाबुजी के पैसे वसूल ना हो तो इन से वसूल कर लिजेगा बदले में क्या चाहिए संतोष की दौलत से बढ़कर और दौलत क्या हो सकती है मैं तो कुछ देने आथ हमें साथ देने नहीं झाहिए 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ कि बाम मुठाग! मेम साब ये प्लेट क्यों रोज लगवाती है आप खाने पर तो कोई नहीं आता है अरे भाई हम जो आ गए है देखा सिस्टर कितने अच्छे माँगे पर आए है हलो ममा जी हलो बेबी खाना खाएंगे ला देखियो पूछ बूछ ममा जी प्लीज आप उस कुर्सी पर बैच जाए इस प्लेट को ऐसे ही रहने दीजिए आपके दूसरी प्लेट आ जाएगी क्यों बेबी कोई आने वाला है क्या एक ना एक दिन तो शाम को वापस आना ही है ना ममी लो और सुन लो इसको अभी भी शाम का इंतजार है वा शाम का इंतजार जिसने ते इस सौतन रख ली अब तो शादी भी कर ली होगी मेरा दिल नहीं मान और दो-चार महिने में मान जाएगा बसे वकील साब की यह राय है कि अब काफी इंतजार हो चुका है तलाक के पेपर्स फाइल कर देने चाहिए लेकिन मुझे तलाक नहीं चाहिए मैंने ये सब कुछ शाम को पाने के लिए किया था खौने के लिए नहीं लेकिन लोगों को जब पता चलेगा कि तेरे रहते हुए उसने उस अच्छों से शादी कर ली तो वो दिन मेरे और उसके रिष्टे का आखरी दिन होगा ममी लेकिन मुझे सुबूत चाहिए सबूत आरे हाथ कंगन को आर्ची क्या सबूत भी ला देंगे लेकिन अच्छा तो यह है कि हम उसे अपनी इज़त उचाले का मौका ही नदे हाँ इससे पहले कि वह हमारे मुँपर जूता मारे हम उसे दूद में से मक्खी की तरा निकाल कर बाहर फैंकते अनि तौरी मामा जी सुबूत के बिना मैं कुछ नहीं करूंगी कभी नहीं करूंगी कभी नहीं संपत हम तो फिर वही आकर खड़े हो गए जहां से चले थे फिकर रहे करो सिस्टर मैं वह बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ अज़ने गुपाल बाबू गुड़ी इवनिंग अवर यू आप तो बहुत ही नाराज लग रहें गुपाल बाबू हमें आप आप से कुछ लेना देना नहीं है ओहो कुछ भी हो जाये गुपाल बाबू लेकिन सलाम दुआ जान पहचान इस तरह खतन तो नहीं हो जाती मैं तो कबसे आप लोगों को ढूंड रहा हूँ लेकिन अज़ने आप लोग कहा को गए थे रादा बिटिया आज किल कहा है कौन आया है अरे रादा बिटिया कैसी हो बिटिया एक जमाना हो गया तुम्हें देखे ह मैंने आपको कहा ना आप यहां से चले जाएए प्लीज बुस्ता थूख दीजिये गपाल बाबू हम भी मसीवत में पड़े हुए इस वक्त हमारा साथ दीजिये रुकु और शाम का लग यहां लग हो जाना हमसे परदाश नहीं होता हमारा कोई तालुक ना आपके शाम बाबू से है ने रुकु जी से ना आप से यह तो यह तो ठीक है गपाल बाबू लेकिन दो मासूम जिंदिया इस तरह बरबाद हो जाए तबाह हो जाए यह ठीक लगता है क्या तुम्ही सोचे रादा बिटिया हम क्या कर सकते हैं रुकमिनी जी तो वहम का शिकार हो गई है और उसके दिल का वहम सर्फ तुम्ही निकाल के फैंक सकती है लेकिन कैसे किसी से शादी करके जी शादी तो एक दिन तुम्हारी भी हो जाएगी लेकिन फरक सर्फ इतना हरादा बिटिया कि अगर तुम्हारी शादी अभी हो जाएगी तो शाम और रुकु का उजड़ावा घर पस जाएगा तुम्हारे शादी एक सबूत बन करे जाएगी और रुकू के दिल का वहन दूर हो जाएगा ये थाबित हो जाएगा कि शाम के साथ तुम्हारा कोई संबन नहीं है शादी को क्या आपने बच्चों का खेल समझा है संपत बाबु को शाम बाबु रुक्मिनी जी का तूटा हुआ घर बस जाए उसके लिए मैं कुछ भी कर सकती दादा जारा सोचो तुम्हारा शादी कोई तमाशा तो नहीं कि मिट्टी से कोई पुतला बनाया जाएगा और तुम्हारी शादी कर दी जाएगी बहुत अच्छा लड़का बताऊंगा गोपाल बाबु और शादी को सारा खर्चा भी मैं उठाऊंगा देख लेना गोपाल बाबु अपनी रादा बिट्या के लिए एक हीरा लड़का लाऊंगा हीरा लेकिन इस लेकिन में क्या रखा है बाबा उनकी खुशियां वापस लोड़ सके तो मैं कुछ भी करूंगी उनका तूटा हुआ घर बस सके तो मैं किसी से भी शादी कर लूँगी बाबा तुम बिना सोचे समझे अपनी जिन्दगी दाव पर लगा रही हो रादा चाहे कुछ भी हो इतने बड़े त्याग की जरूरत नहीं बाबा यह त्याग नहीं मेरे लिए तपस्या है शाम बाबू, आप इस हाल में? शाम बाबू, आपको याद है शाम बाबू, आपकी दीव ही सिर्फ एक नाव से आज मैं कई बोर्स का मालिक बन गया हूँ मैं जानता हूँ, जिस कंपनी में मैं एक मच्वारी की हस्यत से काम कर रहा हूँ, वो कंपनी भी तुम्हारी है लेकिन सर, अब मैं आपको हर्गेज हर्गेज नहीं ऐसा करने दूगा, मेरा घर बार है, मेरी पीवी है, एक च्छूटी बच्ची भी है, शाम बाबू, आप चलिए हमारे साथ रहे, प्लीस काम बिटिया है, विजे, आज नहीं, फिर किसी दिन मैं तुमाई लादली बिटिया को देखने जरूर आउंगा लेकिन सर, ये सब कैसे हो गया, वो अख़बारों में मैंने आपके बिजनस और फैमिली के बारे में पढ़ा था हाँ विजे, कुछ जिन्दगिया एक साथ चलते चलते एक चोरहे पर आकर अलग-अलग रास्तों पर बिछड़ गई मुझे इस बात का अफसोस नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ मुझे दुख है तो सिर्फ इस बात का उस विचारी रादा पर क्या बीतिय होगी वो किस हाल में होगी चलता हुआ टेक केर लादा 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 हुआ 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 है किस सपने की बात कर रही हो राधा अब तो मुझे यह भी याद नहीं रहा कि मुने क्या देखा था तो क्या मेरी शादी के बाद उन लोगों ने आपको वापस नहीं बुलाया शादी यह पच्चा यह विद्वा के कपड़े यह सब क्या है राधा आज मेरी छोली में अपने स सारे गम भर्दो लाधा इस सब क्या है मैं जानना चाहता हूँ तुम कहां रही कैसे रही पूरी कहानी दुखों में डूबी कहानी सुनने से क्या फाइदा शाम बाबू सुनेंगी तो आपको भी दुख होगा तो क्या तुम्हारा दुख और सुख जानने का मुझे कोई हक नहीं बताव राधा ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय दूले राजा तुरह पगड़ी अटा दो फोटो अच्छी आएगी यह बात है कुछ महीनों तक ऐसी ही जिंदिगी चलती रही बाबा बहुत परिशान थे मन ही मन घुटते रहते थे मेरे पती एक दिन के लिए जाते तो कहीं दिनों तक नहीं आते थे बस जब पैसों की जरूरत पढ़ती थी तब ही आते थे बात बेटी दूनों महीने भर की कमाई दिखा रहे ना कमाई राजा यह सब आप ले लेंगे तो घर का खर्चा कैसे चाहिए अबे जब बुठे घर यमाई रखते वक्त नहीं सोचा था हमारे को भी खर्चत चाहिए लेकिन महीने की शुरुवात है सब को पैसे देने हैं दूद वाले को धोबी को कुछ तो सोची घर का समान कहां से आएगा और हम लोग गुके मरेंगे क्या चुक पे बुठे तु बहुत बबाबा के लिया समत कीजिए मुझ पर जो चाहे जलम कर लीजिए Allnayonu कि माबा की विजद रख़ी है आपकी हाथ जोड़ती हूं सारे पैसे ले लीजिए लेकिन बाबा को कुछ मत कहिए माबा को कुछ मत कहिए मुझे तो सब कुछ मंजूर था कर आखिर मेरे पती थे मैंने उन्हें कभी नहीं टोका, कभी नहीं रोका उनकी जो मर्वी में आता था, करते थे फिर एक दिन, मैं मापकी बच्चे की मा बनने वाली हूँ क्या, तु मा बनने वाली है? किसने कहा था तुछ से मा बनने के लिए? अरे, तुझे और तेरे बाबा को पालना, तु मुझे भारी पढ़ रहा और तु बच्चा दिनने जा रही हूँ बच्चे तो भगवान की देन है पलीनी बज़ात, यह भगवान की देन है या तेरे यार की क्या? क्या कहा आपने? यह सब कुछ बाबा से बरदाश्ट नहीं हुआ वो उन्हें खोजने गए, तो फैसला करके ही लोटे पागल हो गया है क्या? गुर्वन तलाज जी मेरे पती है और तीन बच्चों के बाब भी थोखेबास, कमीने, तुने मेरे पीटी की जिन्दगी बरबाद कर ले मैं तुझे जेल फिजवाद करूँगा अब तु जरूरत से ज्यादा राज चांग गया अब तेरा जिन्दा रहना ठीक नहीं है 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 बहुत थगे हो गया, बाबा है है बाबा बाबा नहीं बाबा बाबा और तुम्हें मेरे लिए मेरी खुश्यों के लिए सब को सहना पड़ा है है यह तुम्हारा मेरा कौन सा रिष्टा है रादा है इस रिष्टे का नाम तो भगवान कृष्ण और रादा जी भी नहीं ढून पाए थे शाम बाबो बस इतना जानती हूं कि पति आप रुकु जी के हैं और मेरे परमेश्वर मैंने तो आपकी सिर्फ पूजा किया है लेकिन इस पूजा ने तुम्हारी जिंदगी को चला कर राक कर दिया है रादा नहीं शाम बाबो पूजा की दिये से अगर हाथ जल जाए तो वो जलन भी जंदन जैसी ठंड़क देती है डॉक्टर डॉक्टर कॉंचुलेशन्स लड़की हुई है शिस्टर वो आ रही है ममी अब रो रही है क्या बात है क्या हुआ ममजी ममी क्यों रो रही है जिसका डर था बेटी वही हो गया है शाम ने हमारे खांदान की ना काड़ी है कमबख्त ने क्या कसकर तमाचा मारा है हमारे मूपा तो क्या शाम ने उसे शादी कर ली बेबी शादी है नहीं बच्चा भी पहला कर लिया है और वो भी लड़की नर्सिंग होम में उसे उचान उचाल कर कह रहा था रुखमेनी कमबख्त अच्छे तरह काला करूंगा दोबा दोबा उसके बाद तो हमने अपने कानों में उगुणियां डाली पर आखे खुली थी बेबी क्यूंके तुम्हारी आखे खोलने के लिए हमर यांके कुली रखना बहुत जरूरी था अब तो यकीन आगया वेबी मेरी जिन्दगी की किताब का हर पन्ना खुला हुआ आपके सामने मौजूद है यार अनर जिन्दगी ने जो भी दफाई मुझे दी मैंने सुरिकार किया और उसे नहीं भाया आज आज सारी सच्चाईया आपके सामने बेपरता है यार अनर इस इंसाफ के मंदिर में हमेशा सच की जीत हुई है और आज आज मैं भी इस नहाई के मंदिर से सच्चाई की जीत चाहता हूँ यार आनर इनकी दूसरी शादी के सारे सबूत हमारे पास हैं जिने हम आदालत के सामने पेश करना चाहते हैं जरूर पेश करूँ मगर कल यूर अनर मेरे क्लाइंट मिस्टर शाम की जमानत मन्जूर की जाए यूर अनर जमानत मन्जूर की जाती है कोट करता के लिए जन की जाती है बेबी बर्खुर्दार आज की रात और रंग्रलिया मना लो कल तो सारे सबूत मिल जाने के बाद बाकी की तुमाम रातें तुछ जेल की सिलाखों के पीछे ही काटनी है मै वो बला हूँ जो शीशे से पथर को तोड़ता हूँ वैल डान वरी बल डान इंक नदू य्या या झाल झाल, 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 झाल कौन है, आए, आए, अंदर तो आए, बैठिये, प्लीज बैठिये ना, मैं यहाँ बैठने नहीं हूँ, शाम से मिलने आए हूँ उन्हें बुलाईए, जी, जी, अभी बुलाती हूँ, शाम बाबू, बाहर आईए, देखिए तो, आपकी खुशिया, आपकी दुनिया लॉट आई है, जल्दी आईए इसे मुझे दे दीजे, यह बड़ी शैतान है, आप लोगों को बात नहीं करने देगी तुन्हें लेने आई हूँ रुकू, कभी किसी की नहीं हो सकती मैं सारी सच्चाईयों को भूलने के लिए तैयार हूँ लेकिन मुझ से यह बरदाश नहीं होता, कि तुम इस हाल में रहो क्यों रुकू, तुम इने तो चाहा था और कहा था कि मैं जिस दिन फिर से एक मामूली मच्छवारा बन जाऊंगा वो दिन तुम दुबारा देखना चाहोगी, रुकू, देखो जो तुमने कहा था, आज मैं वही बन गया हूँ लेकिन तुम भूल गये, शाम, मैंने यह भी कहा था कि फिर मैं तुम्हें उसी तरह प्यार करूँगी, मेरी साथ लौट चलो शाम तुम्हें वही शुभा देता है, जहां तुम थे, जो तुम थे नहीं रुकू, जैसे मैं हूँ, जहां मैं हूँ, यही मुझे शुभा देता है ये तुम नहीं तुम्हारा घायर अंकार बोल रहा है अदालत में क्या तुम्हारा प्यार बोल रहा था अदालत में सब कुछ बदला जा सकता है अगर तुम मेरे बन के रहो मैं तुम्हारा कब नहीं बन कर रहा रुकू जब से तुमने राधा से शादी की राधा के साथ मेरी शादी क्या बोल रही हो सच्चाई को छुपाने के लिए बिगड़ो मत शाम राधा को छोड़कर मेरे साथ लौट चलो मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगी अगर दे सकती हो तुम्हें एक चीज दे दो क्या तलाक मुझे तलाक चाहिए रुकू मैं जान और तुम जेल की सलाकों के पीछे रुक मैनी जी, रुक मैनी जी क्या हुआ शाम बाबू, रुक मैनी जी सर अनारस होकर क्यों चली गई, वो आपको लेने आई थी न मुझे ले जाने की बहुत बड़ी कीमत मांग रही थी वो लेने आई थी तो आपको किसी भी कीमत पर उनके साथ जाना चाहिए था कुछ भी हो, वो आपकी पत्नी है पती के लिए पत्नी पुन्य का साथी होती है अगर वो यह मात्य पर पाप का ठीका लगा दे तो कोई क्या करें पाप का ठीका? लेकिन, लेकिन यह तस्वीर कैसा फरेब है यह, कैसा धोका है मुझे अपनी फिकर नहीं है, रादा, मेरे साथ कुछ भी हो, लेकिन मुझे इस फरेब से इस दो के बाजी से लड़ना है ताकि यह तस्वीर कल भरी अदालत में तुमारी इजजत के खिलाफ उंगली न उठा सके अगर जूट ने सच का पहनावा पहनी लिया है तो मैं इस जूट को इतने बड़े सच में बदल दूगा कि वो सच के सिवार कुछ नहीं रहेगा अगर आपने ऐसा किया तो मेरा भगवान बेइमान पुकारा जाएगा शाम बाबू पुकारा जाने दू जो होता होने दू नहीं मैं आपको यह नहीं करने दूगी आपके माते पर सच मुझ पाप का टीका लग जाएगा पाप हो या पुन्य, इससे पहले कि मज़े सजा हो, मैं तुम्हारी मांग में सिंदूर भरूँगा इस मासुम बच्ची को अपना नाम दूँगा, ताकि तुम समाज के मुझ पर तमाचा मार कर इज़त से जी सको मेरी इज़त सिंदूर की लकीर में नहीं, आपकी सच्चाई और रुकमिनी जी के सुहाग में है सुहाग मांग में सजाया जाता है, अदालतों में जीता नहीं जाता रादा मैं आभी पंडित को लेकर आता हूँ शाम बाबु, शाम बाबु जरह सुनी तो, मेरी बास तो सुनी शाम बाबु, पहसा मत कीजिए शाम बाबु आये, आये जल्द कीजिए, मेरे साथ आये इस मुंडी की करामात ने तुम्हारी तकदीर बदल दी मिंगो, अपनी ओकात और होश में रहो नहीं तो मैं तुझे आप चुप रही है मैडम, और संपत, तुम्हे त अभी होश आ जाएगा यह तस्वीर देख लो यह के साजिश है वही साजिश, प्यारे तुम्हारा ही हाथ मैंने तुम पर चला दिया जिस तरह तुमने यह फोटो दिखाकर रुकमनी के दिल में नफरत के बीच बो दिये उसे बैकाकर तलाक लेने के लिए अदालत तक पहुचा दिया ताके शाम से तलाक लेने के बाद राय साथ की तमाम दौलत की मालिक अकेली रुकमनी हो जाए और फिर उस मासूम को भैकाकर तुम दोनों भाई बहन सारी दौलत हनप कर जाओ लेकिन संपत मैं तुम्हें यह दौलत अकेले लेकर चंपत होने नहीं दूँगा मैं तुम्हारा यह फोटो ले जाकर रुकमनी को दिखाऊंगा और तुम दोनों भाई बहन की पोल खोल दूँगा अराम सादे मुझसे भाई मानी मैं तुझे जिन्दा नहीं छुड़ूगा आके इस खिलोने से मत खेलो संपत हाथ जल जाएगा लेकिन कोई सबूत तुमारे हाथ नहीं आएगा वो जाली नेगेटिव और अपना बयान टेप करके मैंने पहले एक दोस के हवाले कर दिया है आदे घंटे बाद वो सुबूत पुलीस तक पहुचा दिया जाएगा संपत इसने हमारे साथ बहुत बड़ा धोका किया है धोका नहीं मैडम, सौधा किया है चलो सौधा इस है लेकिन वो वो जाली नेगेटिव और अपने बयान के ठेप हमारे हवाले को रहा हम तुम्हें पचाशार रप्या देंगे बस पचाशाजार एक लाग मैडम दो लाग तीन लाग अच्छा चार लाग पांच लाग and that's all ठीक है हम जानते थे तुम हमें ब्लैक मिल करोगे इसलिए हम ये पैसे अपने साथ लेकर आए चलो वो जाली नेगेटिव और अपने बयान के ठेप हमारे हवाले करो और ये पैसा ले लो पहले इस खिलोने को फेक दो संपत तुम्हारा क्या वरुसा नेगेटिव और टेप लेकर मुझे गोली मार दो तो अच्छी बात है दोस्त मुझसे ये दोखे बाजी है दोखे बाजी नहीं तुम जैसी बला को बोतल में उतारने वाली छोटी सी करामात जो कुछ भी तुमने बोला है वह इस वक्त इस कैसिप में रेकॉर्डिड है कितने कमीने और गिरे हो इंसान हो तुम लोग कि पैसे की खातिर तुम लोगों ने एक नहीं तीन तीन जिंदगियां बर्बाद कर दी बर्खुर्दा ये तुम कैसे भूल गए कि मैं वो बला हूँ जो शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ बर्खुर्दार मुझे याद आ गया कि मैं वो बला हूँ जो जूतों से तुम जैसे कुप्तों के सर फोड़ता हूँ एक नहीं दोस्त नहीं तू अट्चा हट्चा मेरे दोस्त अट आए कर दो कर दो कर दो अरे, कमीने, कुत्ते, उट, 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 शीशे से पत्थर को तोड़ता हूँ, हाँ, देख लोगा, इंस्पेक्टर साथ, इरफ्तार करिए इने, यह, यह तस्वीर एक धोका है, एक साज़श है बहन, सुबूत को साज़श करकर तुम मुझे मेरे ही पती की भीक देने आई हो, नहीं, नहीं, बहन, शाम बाबू आपकी थे, आपके हैं, और आपकी के रहेंगे, ओ, तो तुम य आप अपने मामा जी से पूछ लीजिए, उन्होंने ही मेरी शादी गुन्मंतलाज जी से करवाई थी, लड़की, अब मेरे मामा पर इल्जाम लगा रही है, मेरे मामा को क्या जूरूरत थी तुम जैसी छोटी औरत की शादी करवाने की, कान खोल कर सुन ले, अब मैं मुझे भी खीट कर लाऊंगी, वहम की आंधी ने आपको अदालत तक तो पहुचा दिया, लेकिन मैं बिंती करती हूँ, अपने सुहाद को कानून की बेड़िया मत पहनाईए, अपनी जंदगी को टुकड़ो में मत बाटिये, मेरे घर, मेरे सुख चैन में आग लगा कर, म आपने मेरी पूजा को गलत समझा, शाम बाबू और आपका घर तो मेरे लिए मंदिर की तरह है, जरा सोचिए तो, किसी पुजारन में आज तक किसी मंदिर को तोड़ा है क्या, मंदिर पूजा ये सब बाते तेरे मुसे बदबू देती है, इतना याद रखना, अगर शाम म मैं तेरी छोटी पहना हूँ शाम तेरे के आँ तेरे रहेंगे, मैं तौन की जागनगो, समझना मुझ को सादनगो हूँ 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 वहमने जग में सब बड़ोया इस युका पार उतारा है तेरा मन साजन का घर हो तेरा मन साजन का घर हो उते मन के घड़कन रो समझना मुझे को सादन जनरा हो से वो उजदे बसे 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 ज़ाओ उन पदमों की धूल को पूजा जिन राहों से वो गुजरे बस उन पदमों की धूल को पूजा मैंने उनको पिशर समझा दोश बता क्या और है दूजा मैं पत छड़ती सूखी पाती मैं पत छड़ती सूखी पाती आने पड़े ते वांगनों समझना मुझे को सौदन कुम में पाती सूखी थाठी why कि तो मैं थोशी पूहती आने खाती सूखी पाती सlles सी स्वाँ प्दूब खोच्बновादा बट्रे मैं जटिस हाव मैं पीख दोखने है कि जज सकतने हो ते excuses मैं दोवा़ती अन्दि मुआज कि विदाई लेली लाडली पहरा आई ही हूँ मेरी दुआ है लाख जनम तक मेरी दुआ है लाख जनम तक तु हो निकी दुल मैं तेरी छोटी महना हूँ समझना मुझ को सोटन समझना मुझ को सोटन शाम तेरी थे तेरी रहेंगे मैं तो उनकी चाहन हूँ समझना मुझ को सोटन शाम तेरी थे तेरी रहेंगे क्यों किया तुम दिने? ठीकी तो किया, शाम बाबू मेरा भाग्यों तो देखी जते जते आपके चलू की धूल भी मिल गई मेरी पुजा पुरी होगी, शाम बाबू झाफ जां, मेरी अ क chilli आतो यह सक्सी बदा किजिए सक्सी बदा किजिए, शाम बाबू यह सही ओना है? शाम बाबू हुआ है हुआ हुआ मन में कोई मेहल ना रखना बिन्ति करने जाती हुआ बिन्ति करने जाती हुआ मेरे दुआ है लाख जनम तक तू हो नहीं दुल्वन समझना मुझे को सोतन मेरे दून की जोगन करते हुआ करते हुआ करत दो वाल वाल झाल झाल